रेटिनल वेन औक्लूँजन आँख ऐसे हिस्सों से बनी होती है, जो रेटिना पर रौशने प्राप्थ और केंद्रित करते हैं, और रेटिना जो रौशने को प्राप्थ कर, आप्टिक नर्व के द्वारा दिमाग को संकित भेजता है, आप जो देखते हैं दिमाग वही समझता है। शरिर के किसी दूसरे हिस्से की तरह रेटिना जो द्रिष्टी की कुंजी है उससे भी रक्त वाहिका उंद्वरा आपूर्ती की जाती है। ये दूसरा सबसे आम रक्त वाहिका संबंधित अंधापन है। कोई डॉक्टर जब आखों की जांच करता है तो वो रेटिनल वेन ओक्लूजन में एक स्कोप का उपयोग करके रक्त सराब सूजन और तरल पदार्थ के रिसाब को देख सकता है। रेटिनल वेन ओक्लूजन से पिरित मरीजों को दृष्टी का धुंदलापन या आंग्शिक या पूरी आँखों में अंधेपन का अनुभब हो सकता है। दृष्टी के शेत्र में तेरते हुए काले धब्बे या रेखाए हो सकती है। मरीजों को आखों में दर्द या दबाव भी महसूस हो सकता है। रेटिनल वेन ओक्लूजन में लक्षन बिना किसी चेतावनी के अचानक विकसित हो जाते हैं। थ्रोम्बस या खुन का जम्ना रक्त वाहिका को अवरुध कर देता है। यही रेटिनल वेन ओक्लूजन का कारण है। रुकावट के स्थान के आधार पर रेटिनल वेन ओक्लूजन दो प्रकार के होते हैं। Central Retinal Vain Occlusion या CRVO जहां Retina की मुख्यनस अवरूद होती है और Branch Retinal Vain Occlusion या BRVO जहां Retinal Vain की शाखा अवरूद होती है। दिमाग के बहने के दुरलब मामलों में आधा Retina अवरूद हो सकता है जिससे Hemiretinal Vain Occlusion या HRVO कहा जाता है। इन में से कुछ कारक Throbus के बनने और Retinal Vain के अवरूद होने की संभावना को बढ़ा देते हैं। धुम्रपान, अधिक वजन या मोटापा, व्रधावस्था, रक्त वाहिकाओं का सक्थ होना, ग्लॉकुमा, लिम्फोमा, एक प्रकार का ट्यूमर, रक्त की एक अवस्था जिससे लिकेमिया कहा जाता है, एक स्थिती जिससे Multiple Myeloma कहा जाता है और आँख में चोट लगना। आप जो लक्षण महसुस कर रहे हैं उसको जानने के लिए आपका डॉक्टर इस बारे में आपसे विस्तार से पूछेगा और ये भी देखेगा क्या आपने पहले धुम्रपान यादी जैसे जोखिम वाले कारक के बारे में बताया है। इसमें एक हानी रहित डाई को हाथ की रक्त वाहिका में इंजिक्ट किया जाता है। बनाने के लिए एक रेटिना को स्कैन करती है तो डॉक्टर जबी की जांच करता है और विस्तरत जांच करके असामान्यताओं की पहजान करता है। डॉक्टर को मैकुला नामक रेटिना के हिस्से में सूजन मिल सकती है। अवरोत रक्त वाहिकाओं, रक्त वाहिकाओं का रिसाव, नई रक्त वाहिकाओं और रेटिना में खून बहना। जोखिम वाले कारक से बचना और स्वस्थ जीवनशयली बनाए रकना रेटिनल वेन ओक्लूजन की दिशा में पहला कदम है। अगर रेटिनल वेन ओक्लूजन पहले ही हो चुका है, निवारक उपाई और विगनने से कम करने में मदद कर सकता है जटिरताओं का बढ़ना और दूसरी आँख में इस्थिति का बढ़ना। अगर आप धूम्रपान करते हैं तो धूम्रपान करना बंद कर दें और किसी और तरीके के धूम्रपान से भी बचें। रक्त चाप, ब्लड शुगर और कॉलेस्ट्रोल के स्थर को सक्थ नियंत्रण में रखें। अप इसे दूसरी आँख में होने से रोख सकें। शरीर के लिए जो भी स्वस्थ हैं वो आँखों के लिए भी स्वस्थ हैं। आपकी आँखों के स्वस्थ नियंत्रण में वायाम आवश्यक हैं। दुर्भाग्य से retinal wave occlusion ठीक नहीं किया जा सकता है, जिसका मतलब नस को खोला नहीं जा सकता है. हाला कि उपचार से जटेलताओं से बचा जा सकता है और नुकसान को कम किया जा सकता है. Retinal wave occlusion का इलाज स्थान्य इंजेक्शन और लेजर थिरपी से किया जाता है. ये उपचार कुछ लोगों में कुछ महिनों में द्रिष्टी बहाल करने में मदद करती हैं और कुछ लोगों की पूरी तरह से द्रिष्टी जा सकती है. Vascular Endothelial Growth Factor नामक एक बूंद को बहुत पतली सुई का उपयो करके नंबर आई में इंजेक्शन मैकुलर नाम का रेटिना के हिस्से में द्रब को बनने में रोग सकता है. द्रब बनने में कमी आपको बहतर देखने में मदद करेगी, दवा सुजन को कम करने में मदद करेगी. सुजन को कम करने के लिए steroid injection दिया जाता है. रिसावाले रक्तवाहिकाएं होती हैं और रेटिनल वेन ओक्लूजन में नई रक्तवाहिकाओं का विकास हो रहा होता है. हमारे रक्तवाहिकाओं को आगे नुकसान से बचने के लिए लेजर का उपयोग करके जलाया दिया जाता है. दुरभाग्य से रेटिनल विन ओक्लूजन कोई जेताव नहीं या फिर लक्षणों के साथ नहीं आता है बलकि अचानक हमला करता है इसके अलावा रेटिनल विन ओक्लूजन के लिए कोई इलाज नहीं है लेकिन पहले से हो चुके नुकसान को नियंत्रित किया जा सकता है आखों के जांच जरूरी है खासकर अगर आप में जोखिमकारक है जो आखों को नुकसान पहुंचा सकते हैं जैसे कि धुम्रपान, कॉलेस्ट्रॉल, मधुमेह और उच्चरत्चाप रैजुमाब के निर्माताओं की और से इंटास द्वारा जनहित में जारी